Touch screen classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको integral calculus Lalji prasad का Lecture-8 Lecture-8 लेके आ रहा हूँ। इससे पहले आपका Lecture-7 में कल बुक का इंट्रोडक्शन हुआ था, जिसमें आपको बुक का इंट्रोडक्शन दिखाया गया था कैसा, और उसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बुक में डिस्क्रिप्शन में मिल गया होगा। आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपने उसके बाद यहाँ पे ये जो आपका Solution है वो देख सकते हैं कैसे यहाँ पे Solution किया गया है। तो आपका एग्जाम्पल नंबर 1 है, तो मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन है। सब्स्टिट्यूशन का मतलब किसी चीज़ को पुट करके कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। जैसे मैं यहाँ पे लिखा हुआ है इंटीग्रेशन, तो सबसे पहले आपको Solution, किसी भी क्वेश्चन को लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Solution मानना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे Solution लिखा गया उसी तरह से आपको Solution मानना पड़ेगा। Solution मानने के बाद और नीचे में फिर लेट मानिएगा और आई बराबर लिखिएगा इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर इंटू में one plus x square to the power three by two और यहाँ पे डी एक्स। तो चूंकि ये मेरा पावर में है और ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में है, क्वाड्रेटिक का मतलब जिस पे पावर दो होते हैं और पॉलिनोमियल का मतलब जिस पे एक से अधिक पावर हो जाते हैं, तो यहाँ पे एक से अधिक पावर आ चुके हैं। तो इस तरह के सवाल का Solution हम डायरेक्टली नहीं करते हैं और इसको पुट किया जाता है ताकि एक पुट करे और दूसरा मेरा आ सके। हम इस बार इसको ब्रैकेट वाले को अक्सर पुट उसी को किया जाता है जो ब्रैकेट में हो, रुक्स में हो, या फिर साइन और ब्रैकेट में टू एक्स हो, तो टू एक्स को हम पुट करते हैं। जो रूट में होता है उसको पुट करते हैं, जो ब्रैकेट में होता है उसको ही अक्सर पुट करते हैं। तो यहाँ पे है आपका ब्रैकेट में वन प्लस एक्स क्यूब। हम वन प्लस एक्स क्यूब को क्या किए हैं, टी पुट किए हैं। टी पुट करने के बाद हम इसका क्या करते हैं, डिफरेंशिएटिंग करते हैं। चूँकि यहाँ पे लिखे नहीं है, यहाँ पे लिखना चाहिए था differentiating with respect to x, या फिर टी, टी के रिस्पेक्ट में या फिर एक्स के रिस्पेक्ट में हम इसका क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं। जीरो वन का डिफरेंशिएशन जीरो और प्लस में एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है, three x square d x से इंटीग्रेशन वन और ये डी टी बटे डी एक्स हो जाता है, और यही डी एक्स यहाँ पे उठ के चले जाता है। तो यहाँ पे हम इसको डी एक्स को भेज देंगे और, और थ्री को बटे में भेज देंगे, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर इंटू में डी एक्स आ गया। यहाँ पे भी देखो x square into d x आ गया। तो हम इस पूरे टर्म के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, इस पूरे टर्म के यहाँ पे देखो x square into d x, यहाँ पे भी x square into d x, इस पूरे टर्म की जगह पे d t by three, d t लिख दिया और one by three constant term था बाहर निकाल दिए। ब्रैकेट का टर्म वन बटे वन प्लस एक्स क्यूब, इसको हम माने क्या है, टी माने हैं, तो t to the power three by two. अब हमको रहा सॉल्व करने का, तो सॉल्व करना तो आसान है, किसी भी संख्या पे पावर थ्री बाई टू तो हम उसमें एक जोड़ देते हैं। जैसे x to the power n का इंटीग्रेशन क्या हो जाता है, x to the power n plus one बटे में एन प्लस वन। उसी तरह थ्री बाई टू, तो three by two plus one is equal to क्या हो जाएगा, फाइव बाई टू। तो यहाँ पे फाइव बाई टू कर दिया और बटे में फाइव बाई टू, और ये फाइव बाई टू जब ऊपर में जाएगा तो टू बाई फाइव हो जाएगा और फाइव नीचे वाला तीन से मल्टीपल होकर पंद्रह हो जाएगा। और टी के जगह पे हम पुट करेंगे जो हम माने थे, टी के जगह पे हम क्या माने थे, यहाँ पे देखो वन प्लस एक्स क्यूब, वही वन प्लस एक्स क्यूब यहाँ पे मान लेंगे और प्लस में सी, यही आपका फाइनली आंसर है। इस तरह से आप क्लास ट्वेल्व में बनाए होंगे अपने चैप्टर सेवन पॉइंट टू में, उसी तरह यहाँ पे भी हम इसको क्या करेंगे, सॉल्यूशन करेंगे। ओके, अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर दो पे। एग्जाम्पल नंबर दो, यहाँ पे भी ये ब्रैकेट और यहाँ पे भी साइन के टर्म में है, तो हम बताए थे कि अगर कोई रूट में या साइन के ब्रैकेट में होता है तो हम साइन के ब्रैकेट को मारते हैं। तो साइन का ब्रैकेट क्या है, three x cube plus three x, और यहाँ पे देखा भी जाता है कि किसको डिफ्रेंशिएट करने पर ये कुछ मिल जाए। तो हम इसका अगर डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये यहाँ पे मिल जाता है। डिफ्रेंशिएट किए टू एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन, यहाँ पे टू एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर और फिर उसके बाद प्लस में थ्री हो जाएगा, इतना कर लिए। अब इसको मल्टीपल करेंगे टू से तो सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री, और थ्री अगर कॉमन ले लेते हैं तो क्या बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर और प्लस में क्या हो जाएगा वन, तो वही है two x square plus one into d x, और इसका जो डी टी है यहाँ पे हो गया। अब डी एक्स इतना बराबर हम लिख सकते हैं two x square plus one, यहाँ पे भी है two x square plus one into d x is equal to d t by three, तो यहाँ पे इतना वो डी टी बाई थ्री में लिखा जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे साइन स्क्वायर और इतना को हम माने हैं टी, टी लिख दिए और डी टी बाई थ्री हो गया, तो टी वन बाई थ्री बाहर निकल गया, साइन स्क्वायर टी। फिर ये मैं क्वाड्रेटिक में, क्वाड्रेटिक में तो मेरा कोई भी सॉल्यूशन नहीं हो सकता इंटीग्रेशन में, तो हम इसको क्या करते हैं साइन स्क्वायर टी को, को इसमें बदल देते हैं लीनियर में, one minus cos t. Quadratic जिस पर पावर दो होता है, लीनियर जिस पर पावर वन होता है, तो हम जानते हैं साइन स्क्वायर टी का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos t by two, और टी बाहर जब निकलेगा तो वन बाई सिक्स, और इसको हम अलग अलग सेपरेटली इंटीग्रेट कर दिए और इंटीग्रेट करके लिख दिए। डी टी का integration t, cos t t का क्या हो जाएगा साइन टी बाय टू, और फिर उसके बाद यहाँ पे जब टी का मान हम पुट करेंगे, टी जो माने थे वो लिख देंगे, टी मेरा माना हुआ क्या था, तो यहाँ पे three x cube plus three x, two x cube sorry two x cube plus three x, यहाँ पे हम two x cube plus three x और यहाँ पे भी two x cube plus three x put करके रख दिए, और यही फाइनली मेरा क्या हो जाता है, सॉल्यूशन हो जाता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे, एग्जाम्पल नंबर तीन पे। एग्जाम्पल नंबर तीन है साइन एक्स क्यू, तो साइन के ये ब्रैकेट में है तो इसको हम पुट कर लिए टी, तो यहाँ पे साइड में भी आप दिखा सकते हो या फिर सामने में भी दिखा सकते हो, यहाँ पे भी आप दिखा सकते थे, यहाँ पे भी आप साइन दिखा सकते हैं। एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा two x into d x is equal to d t, और इसको लिख सकते हैं x into d x is equal to d t by two, यहाँ पे भी x into d x, x into d x पे डी टी बाई टू आपका कॉन्स्टेंट टर्म है बाहर निकल गया। साइन एक्स स्क्वायर को माने है t, sine t, sine t का इंटीग्रेशन क्या हो जाता है माइनस कॉस टी, और माइनस कॉस टी के जगह पे आपका क्या माना है एक्स स्क्वायर पुट कर दिए, यही आपका एग्जाम्पल तीन हो गया। अब हम आते हैं एग्जाम्पल नंबर चार।
यहाँ पे अब किसको क्या पुट किया जाए, तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा। अब कभी-कभी कुछ क्वेश्चन में कंडीशन नहीं मिलते तो आपको देखना पड़ेगा कि इसको पुट करने पर मेरा क्या आता है। तो हम यहाँ पे अगर साइन टी को पुट कर देते, सॉरी साइन एक्स को टी पुट कर देते, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, cos x into d x, और यहाँ पे cos x into d x है, इसके जगह पे हम केवल डी टी लिख देंगे और साइन को जो माने हैं टी, टी स्क्वायर लिख देंगे, और टी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं two to the power four by four लिख दिए, और one by four constant term और sine to the power four into x plus c, यही आपका फाइनली आंसर होगा। और हाँ, इंटीग्रेशन की एक खास बात होती है, इंटीग्रेशन में आपका एक सवाल का एक से अधिक कम से कम तीन से चार टाइप का आंसर हो सकते हैं। इंसान किस तरीके से किस क्वेश्चन को सोचता है वो उस पर निर्भर करता है। हाँ, ज़रूरी नहीं है कि हम जो ये चार नंबर का आंसर ये निकाले हैं कि सामने वाला भी यही निकालते, नहीं, वो सामने वाले के क्वेश्चन पर निर्भर करेगा वो सोच कैसे सकता है। लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, बाकी सब का क्वेश्चन सेम टू सेम ही आएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसका हम आंसर सामने वाले से अलग ला सकते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे आपका लिखा हुआ integration tan square x into sec square x d x, तो हम यहाँ पे टेन एक्स को पुट कर लेते हैं ताकि टेन एक्स का डिफरेंशिएशन आपका क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो हम टेन एक्स का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स मार देंगे और इसको पुट करके डी टी लिख देंगे, मतलब डी टी लिख दिया और टी स्क्वायर लिख दिया। टी स्क्वायर का integration three by three, one by three निकल गया, टेन क्यूब थ्री एक्स लिख दिया और यही फाइनली आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः में है साइन रूट एक्स, तो हम यहाँ पे रूट एक्स को क्या कर लेते हैं, पुटअप कर लेते हैं। रूट एक्स को जैसे पुटअप किए तो आपका क्या आ गया one by two root x. अब हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं वन बाई टू तो आपका कॉन्स्टेंट में नहीं है, तो is equal to d t बराबर टू इंटू डी टी, तो यही है यहाँ पे, यहाँ पे डी एक्स है, डी इतना है और नहीं कुछ तो ऊपर में वन है और टू डी टी लिख दिए, टू बाहर था बाहर कर दिया और डी टी लिख दिया साइन टी, तो टू बाहर हो गया। साइन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है कॉस टी प्लस में सी, माइनस में हो जाता है, माइनस लिख दिए हैं माइनस में, और टी हम माने क्या थे रूट एक्स, और यही आपका फाइनली क्या हो जाता है सॉल्यूशन हो जाता है। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे। क्वेश्चन नंबर सात में रूट को हम क्या करेंगे, पुट करेंगे रूट के सारे टर्म को a square plus x square को डिफरेंशिएट किए, ये कांस्टेंट टर्म था टू एक्स स्क्वायर का two x plus into d x is equal to d t, x into d x is equal to d t by two, यहाँ पे x into d x is equal to d t by two लिखेंगे, डी टी बाई टू लिख दिए और वन बटे root t, one by t constant term t पर पावर वन बाई टू ऊपर भेज सकते हैं, और जब ऐड करेंगे तो one by two one by two और ये टू ऊपर से मल्टीपल होकर इसको क्या कर देगा आपस में कट कर देगा, तो बचेगा t to the power one by two, और t to the power one by two को लिख सकते हैं root under a square plus x square, क्योंकि टी बराबर हम पुटअप किए हैं यहाँ पे a square plus x square, तो वही यहाँ पे पुटअप कर देंगे और यही आपका फाइनली सॉल्यूशन हो जाएगा। ओके, अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर आठ पे। एग्जाम्पल नंबर आठ है कि आखिर किसको क्या पुट किया जाए। तो यहाँ पे हम देखते हैं साइन एक्स को पुट करने पर कॉस एक्स आ जाता है। तो साइन एक्स का इंटीग्रेशन किया cos x into d x, तो इसके जगह पे इस पूरे टर्म के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, ओनली डी टी लिख सकते हैं। डी टी लिख दिए और टी नीचे में आ जाएगा टी क्यूब, ऊपर में भेज देंगे तो माइनस में, फिर इसके बाद जब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस में t square by two minus one by two constant term के बारे में क्या इसको हम लिख सकते हैं वन बाई टी स्क्वायर, और one by t square t को हम माने क्या थे साइन एक्स, तो one minus one by two और sine two sine square x, यही आपका फाइनली सॉल्यूशन हो जाता है एग्जाम्पल नंबर आठ का। अब हम एग्जाम्पल नंबर आठ के बाद एग्जाम्पल नंबर नौ पे चलते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या सेक एक्स को पुट करते हैं तो टेन एक्स आ जाता है, सॉरी टेन एक्स नहीं sec x into tan x आ जाता है। तो हम यहाँ पे सेक एक्स को डिफ्रेंशिएट किए तो sec x into tan x into d x is equal to d t. अब यहाँ पे देखो हम इस सवाल को सेक क्यूब एक्स इंटू में सेक एक्स इंटू में tan x into d x लिख सकते हैं, क्योंकि एक क्यूब और एक ऐसे दोनों को जोड़ेंगे तो वही आ जाएगा, और इतना गो को अकेले मिलके क्या दे देगा, डी टी दे देगा। और डी टी आपका जैसे दिया तो हम डी टी यहाँ पे लिख देंगे, और यहाँ पे बच गया सेक टी, तो sec to the power three, तो sec to the power sec को हम क्या माने tan, tan to the power three मान लेंगे और थ्री मान के लिख देंगे। और यहाँ पे जैसे माने अब इसको हम लिख सकते हैं three to the power four by four, four by four, तो वन बाई फोर कॉन्स्टेंट है, और सेक को क्या माने टी माने तो sec to the power four x, यही आपका फाइनली सॉल्यूशन हो जाता है क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल नंबर दस का। अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर ग्यारह पे। एग्जाम्पल नंबर बहुत ईजी इजी क्वेश्चन है, हमको दिया हुआ है एक्स प्लस वन बटे x square plus two x plus three. तो हम नीचे वाले को पुट करते हैं, क्योंकि ऊपर वाले को पुट करने पे मेरा नीचे वाला तो नहीं आएगा, लेकिन नीचे वाले को पुट करने पे मेरा ऊपर वाला जरूर आ जाएगा। तो यहाँ पे हम जैसे पुट अप किए x square plus two x plus में three is equal to d t, तो two x plus two is equal to d x is equal to d t, और टू कॉमन लेके x plus one into d x is equal to d t, और ये टू को इधर बटे में कर देंगे तो वही हो जाएगा। तो बटे कर दिए और, और फिर उसके बाद पूरे टर्म को हम टी माने थे, वन बाई टी हो गया, वन बाई टू तो बाहर चला गया, वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है log t, one by two log t, t के जगह पे हम रख देंगे x square plus two x plus three, x square plus two x plus three plus में सी, यही अब इसका एग्जाम्पल नंबर दस का सोल्यूशन हो जाता है। अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर ग्यारह पे। एग्जाम्पल नंबर ग्यारह है साइन एक्स बटे में कॉस एक्स बटे में sine x minus cos x. इस तरह का सवाल में अक्सर नीचे वाले को ही पुट किया जाता है, ऊपर वाला ऑटोमेटिक आ जाता है। तो sine x minus cos x को जब पुटअप किया तो sine x integration cos x, cos x का इंटीग्रेशन माइनस में और माइनस इसको क्या कर देगा प्लस में into d x is equal to d t. और इस पूरे टर्म को हम क्या लिख सकते हैं डी टी लिख सकते हैं, और नीचे वाले टर्म को टी और वन बाई टी का लॉग टी, टी जो माने थे sine x minus cos x plus c, यही आपका फाइनली सोल्यूशन हो जाता है।
अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, कॉस एक्स। तो इसमें किसको पुटअप करना है, कॉस यहाँ पे पुटअप किसको करना है, कॉस ब्रैकेट में जो एक्स है इसी को पुटअप करेंगे। E to the power x integration e to the power x into d x is equal to d t. अब इतना को हम लिख सकते हैं डी टी और cos to the power cos t, cos t का इंटीग्रेशन क्या होता है साइन टी, और टी के जगह पे हम लिख देंगे e to the power x plus में सी। ये आपका एग्जाम्पल नंबर बारह का सोल्यूशन है। अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर तेरह पे। ये सब बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन है। अब हम e to the power अगर x है तो उसी x को भी पुट किया जाता है। जैसे e to the power sin x है तो हम sin x को जैसे पुट अप किया तो क्या आ गया cos x into d x, और यहाँ पे देखो cos x into d x is equal to क्या आ गया डी टी, और e to the power x t आ गया। e to the power t का integration e to the power t, और e to the power t को माने क्या आते हैं साइन एक्स, तो साइन एक्स लिख दिया, यही आपका फाइनली सॉल्यूशन हो गया। अब हम चलते हैं example number fourteen, e to the power root x बटे में root x into d x. तो ई टू तो हम क्या मान लेते हैं रूट एक्स को ही पुटअप कर लेते हैं। रूट एक्स को पुटअप किए तो क्या आ जाएगा one by two root x into d x is equal to d t, root x into d x is equal to two into d t, वही है root x into d x one बटे root x into d x is equal to two d t. Two constant है बाहर निकल गया, e to the power t लिख देंगे, e to the power t का integration e to the power t plus c, और टी को माने क्या है रूट एक्स, और रूट एक्स आपका फाइनली यहाँ पे सोल्यूशन ला देता है। एग्जाम्पल चौदह कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर पंद्रह। एग्जाम्पल नंबर पंद्रह पे जाते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आई बराबर लॉग एक्स बटे एक्स, तो पुट किसको किया तो लॉग एक्स को पुटअप करते हैं, तो लॉग एक्स को जैसे पुटअप किया तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या आ जाएगा one by x into d x, तो यहाँ पे वन बटे एक्स इंटू डी एक्स ये खत्म हो चुका है। बता क्या लॉग एक्स, लॉग एक्स को माने क्या है टी, टी को लिख सकते हैं t square by two, t two निकल गया, टी को माने क्या तो लॉग एक्स, यहाँ पे लॉग एक्स प्लस सी, ये आपका फाइनली सॉल्यूशन हो जाता है। तो ये आपका एग्जाम्पल नंबर पंद्रह तक आज सॉल्यूशन हुआ, और टोटल आपका एग्जाम्पल सत्ताईस है, बाकी का एग्जाम्पल नेक्स्ट क्लास में देखा जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, और इसका पीडीएफ आपको लिंक के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको किसी भी सेक्टर में अगर क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और मुझे पर्सनल मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन। Thank you.